हमारे चैनल दफर डिजीटल को सब्प्राइब करें भी लेके आना फर्मीचर भी लेके आना गारी भी लेके आना और लाने के बाद भी फिर हाजारो लानते ये शरीयत में जाइज तो मैं आपको का ना कोई लड़का था उसने कितने सवाल पूछे लड़की को हलो असलामु अलेकुम मेरा नाम है आईश्या आरिफ खान और मैं जो भी कुछ करने जारी हूँ अपनी मर्जी से करना जाती हूँ इस पर किसी का दोर या दबाव नहीं है अब बस क्या कहें ये समझ लिए खुदा की जिन्दगी इतनी होती है और मुझी इतनी जिन्दगी ब नहीं गन्ना ये आईश्या लड़ाई के लिए नहीं बनी प्यार करते है आरिफ से उसे परिशान थोड़ी ना करें अगर उसे आज़ादी चाहिए ठीक है वो आज़ाद रहे चलो अपनी जिन्दगी तो यहीं तक है मैं खोश हूँ कि मैं बला से मिलूँगी उन्हें कहू बोद अच्छे मिलें तो साथ कई कमी देगी मुझ में तकदीर में मैं खोश हूँ सुकून से जाना चाती हूँ अल्ला से दुआ गरती हूँ कि अब दुबारा इंसानों की शकल ना दिखाए एक चीज ज़रूर सीख रही हूँ मुभबत करनी है तो दो तरफा करो एक दुआ के बाद भी अदूरी रहती है यह प्यारी सी नदी प्रहे करते हैं कि मुझे अपने आम में समाल है और मेरे पीट पीचे जो भी हो जादा बखेड़ा मत करना मैं हवाओ की तरह हूँ बस बहना चाहती हूँ और बहते रहना चाहती हूँ इसी के लिए नहीं रुकना मैं खुश हूँ आज के दिन कि मुझे जो सवाल के जवाब चीए ते वो मिल गए और मुझे जिसको जो बताना था सच्छा है वो बता चाहती हूँ अब ही कारी कमर सब आप जहेस के ओपर बहुत अच्छा आपने कहा उस लानत को तो मेरे को फोरन एक बाद है अब मेरे को मालमकारी कमर आप तो माशालला जावान है मैं तो बुद्धा हो गया है मैं तो देखे देखे क्या रहाता है यह एक्ट्रेस गाड़ी यह लोकल गाड़ी कब बैठे की भाई लेकिन एक नहीं मेरे को समय हम लोगों की जमाने में जब शादी होती जी ना मौना क्या नमाना मौना तैयब साथ शैद आप मेरा साथ दो की ना क्योंकि मेरी शादी की दास्तान सुनना है आप देखो कितने खुश हो रहा है यह जितने बड़े बुडे उनको मैं समझाना चाहरा हूँ कि मेरी शादी मुही ना मौना कारी कमर साथ उस जमाने में लड़की को देखने नह आपका भी ऐसा ही हुआ? मेरा तो हुआ है इसा है हाँ? सही में? मैं घर पर आया है मुझे बताया कि भाई शादी है? भाई किसकी लड़की के साथ? तो मैंने का अम्मा दरब देखना तो है? मिरी अम्मा जो गुस्से हुई? मुझे कहने लगी तुम्हारी माने घल्स हो जा मेरे को भी नहीं दिया है यहां बहुत सारे बड़े बुटे इसे ही बैटे होंगे वो पहली रात को घूंगट उठाया जो मॉड़न होने के चले जा रहे है चले जा रहे है बाई लेकिन ये घल्द है बोलो ये मैं इसजैस के ऊपर एक बात सुनाना चाँग हो बोलो अगर ऐसा कौई घाउं में करते हो तो उसको रोको यह भै चाहिए मेरे माबाप ने किखा हो कि किसी के माबाप ने किया जो खल्ट है वो शरीयत में इजासत दिए जिस से शादी करना हो उसको देख सकते हर लड़के को इचा सके कि जिससे शादी करना हो उसको बोलो बोलो मैंने आप तो घबरा थे भाई यहां बहुत बड़े मुफ्तियों के बीच में बोल रहा हूँ बड़ी बड़ी हदीस की किताबों में लिखा अगर कोई लड़का सही नियत से शादी करना चाहता हो तो लड़की को जाए और देखने का मूबाइल नंबर लेके नहीं आने का चेटिंग नहीं करने का फोटो लेके सिर्फ क्या करना एक जगा एक वाक्या होगा एक लड़का देखने गया बैशरीयत की तरफ से परमिशन है देखने गया अब देखने क्या गया उसने लड़की को एक सवाल, दो सवाल, तीन सवाल, चार सवाल, पाथ सवाल करते करते बीस सवाल पुछा वो लड़की ती काली का कुंड यहां के रहने वाली थी दिमाग गया बोलो दिमाद, वो सोचने लगे देखने आया कि एक्जामली ने आया, इमतिहान ले लें आया, अच्छा 20 सवाल पुछने के बाद, पिर 21 सवाल क्या पुछता है, वो लड़की से पुछता है 20 सवाल के बाद, चा पुछता, अगर तेरी मेरी शादी हो जाए, तो तेरा बाप शोरूम में सक गाड़ी निकाल के देगा ऐसे बिखारी है ने बहुत जगप ने दो तरह के बिखारी होते एक वो बिखारी होता अल्ला के नाम पे दे दे अल्ला के नाम पे दे दे और एक पौश बिखारी होता ये शादी करे कबाड भी लेके आना, फलंग भी लेके आना, मोतरबाइक भी लेके आना, फर्मीचर भी लेके आना, गारी भी लेके आना, और लाने के बाद भी फिर हजारों लानते ये शरीयत में जाइज तुम्हें आपको का ना कोई लड़का था उसने कितने सवाल पूछे लड़की को और 21 को सवाल क्या पूछा कि अगर शादी हो जाओ तो तेरा बाप शोरूम से मेरे को गाड़ी वाड़ी निकाल के तो सबार निकाल के निदिगा तो लड़की यहीं की होगी काली का कुड़ उसका दिमार गया उसने क्या गया मालूम अरे तुल के बाद करता मेरे बाद के बाद करता मेरे बाद में ताकट है तेरे को पलेन देगा उसमें एरपोर्ट बनाने की ताकत है भाई बात समझ में आ गए आपको अब तो हसो भाई इतना हसा है आप तो हसो भाई अब तो मेरा साथ हो